है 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 चलिए कोश्चन है 28 कोई के कोश्चन के रहा है कोश्चन यहां पर फ्लैश होड़ा होगा ए है जिस सम्कॉइंट एक के पास कुछ सिख्ये है अब क्या किया ए ने बी को अपने पास जितना था उसका हाफ और इसके साथ दो और अधिक यह कोश्चन यहीं कह रहा है कि A had some coins, he gives half of the coins and two more to B अब कोश्चन नेक्स लाइन के रहा है कि B gives half of coin and two more to C अब C को B ने क्या किया कि B के पास जितने भी coin थें ठीक है इसका half और इसके साथ दो coin और C को दे दिया ठीक है अब क्या बच रहा है इसके पास अभी इसकी बात हम लोग नहीं करेगी कितना कितना किसे मिलना है वो बात कर रहा है इसके बाद next line किया रहा है कि C gives half of the coin and two more to D D को C के पास जितना था X by 2 ध्यान से देखेंगे प्लस 2 डिवाइड बाइड बाइड तू प्लस 2 ये किसका था C था इसका half C ने D को दिया और साथ में दो और coin दिया ठीक है number of coins D has now is the smallest two digit number अब जो D के पास जो coin है ये जो है smallest two digit number है कह रहा है question में how many coin does A have in beginning शुरुआत में A के पास कितने coins थे तो symbol से बात है यहां पर क्यानिकल कहेगा बच्चो कि minimum two digit number D के पास क्या है two digit number का coin है जो कि minimum है two digit number minimum यहां पर मैं लिख देता हूँ minimum minimum यह है D के पास बतलब D के पास जो यह value है यह minimum two digit number होगा so we can write देखे ध्यान से x by 2 ध्यान से यहां पर steps को देखेंगे किस तरह से हम लोग follow up करते है divided by two plus two divided by two plus two यह किसका है D के पास और जो दो डिजिट का number जो minimum होगा वह कितना होगा बच्चो वह होगा 10 क्योंकि एक डिजिट का maximum number 9 अब जैसे ही दो डिजिट पिताएंगे तो यह दो डिजिट का minimum number हो जाएगा 10 अब इसी को हमें solve करना है ठीक है किसी को solve करना है और solve करके हमें value find out करना है एक अब देखिए प्लस में आ बच्चो इस प्लस को यहां से हटाएंगे transfer करेंगे तो इधर आ जाएगा minus में तो minus 2 तो यह हो जाएगा minus 2 तो यहां पर हम लोग इसको 8 लिख लेते हैं ध्यान से देखिए 8 हो जाएगा यह एक इस टेफ हम लोगों ने लिख लिया आगे इसी तरह चलेंगे इसी में अब यह cross multiplication होगा इस तरह हो जाएगा तो अगर इस तरह जाएगा तो 2 से multiply होगा तो यह हो जाएगा 16 और यह वाला पार्ट निकल जाएगा ठीक है अब 16 में से ये 2 इधार चला जागा ध्यान समझेंगे तो minus 2 तो ये 2 इधार चला जागा तो ये हो जागा 14 ठीक है अब 14 किसे multiply होगा 2 से इहाँ पर लिखेंगे 14 2 से multiply होगा cross multiplication तो ये क्या हो जागा इसको हटा लेते हैं ठीक है तो ये हो जागा 28 ठीक है एक ही step में करना है जा नहीं है कि बार बार लिखेंगा पर time खड़ाब हो जागा हमारा ठीक है अब ये इसमें आ जागा 28 में से 2 जागा तो क्या बच जागा x by 2 this is equal to 26 चुकि ये इधार आ जागा तो minus में transpose करेंगा minus में so x is equal to 26 divided multiply by 2 so this is equal to 52 ये होगे हमारा answer option दखिएगा option D यहाँ पर correct है तो इस तरहा question आता है किसने कितना किसको दिया ठीक है थोड़ा सा algebra का है और इसमें equation बनाना होता है तो इस तरहा question 2-4 question करेंगा तो आपको practice हो जाएगा तो ये होगी हमारा question number 28 चलते है next question पर उसे पहले board को area करते है question number 29 flash हो रहा है बहुत ही शांदार question है question क्या रहा है in the series A, A, B, A, B, C, A, B, C, D, E, A, B, C, D, E, A, B, C, D, E which letter appear in the 100th place is 4 option है option A में G है B में H है H में C में I है और D में J है question उपर flash बढ़ा चलिए बहुत ही शांदार question है ये और इसमें class 10 में जो AP पढ़ाया गया उसका application है arithmetic progression कर देखिए कैसे होता है जो series given है ध्यान से देखेंगे A, A, B इस तरह से given है एकदम सटा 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 कर लिखा हुआ है जान मुझे कि बच्चों बच्चे को confusion हो जाए A, B, C, A, B, C, D, A, B, C, D, E इस तरह से लिखा हुआ है और कह रहा है कि 100th place पे कौन सा यह आएगा, letter आएगा, 100th place पे, 100th place पे कौन सा letter आएगा, देखिए, question अगर आप लिखेंगे ना, तो 100th place में लिखेंगे जिस एक, दो, तीम, चार, पांच, छे, साथ, आथ, नो, दर्स, ग्यारा, बारा, पियरा, चोदा, पंदर, तो 100 तक लिख ले और वहाँ पे जाके देख ले, एक तो तरीका यह है, तो आथा time लाएगा, लगा सकते हैं, अगर question कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कभी, मतला अगर भी किस्टोट है तो, लेकिन अगर आप में intelligent है, तो थोड़ा सा एक चीज़ देखेंगे, कि अगर हम first में देखें A है, second में A, B, C है, third में A, B B, C, D है, और fifth में हमारे पास A, B, C, D, E है, इसी तरहा हमारे पास पांच में में, क्या होगा, पांच में 5 लेक्र हैं, तो hundred place में निकालना है, तो first bar में अगर हम देखें, first में तो यह one हो गया, यह two हो गया, यह three हो गया, यह four हो गया, यह five हो गया, तो यह जो number है, यह सम कर तो sum हमारा क्या हो जाए को 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 up to n ये किसे कम होना चाहिए ये होना चाहिए 100 से कम ध्यान देखेंगे यहां पर ये 100 से कम होना चाहिए कि 100 प्लेस पूरा पूरा लेंगे तो must be less than 100 और ये sum of n terms integer का जाए गाए n into n plus 1 divided by 2 तो this must be less than 100 तो n into n plus 1 less than 200 अब दो consecutive multiple अब दो consecutive number का जो की 100 से कम हो देखें 10 x 11 110 11 12 13 12 12 13 12 13 यहां से n की value भी आप निकाल सकते हैं लेकिन हम लोग ऐसे निकालेंगे ठीक है तो यहां पे अगर हम 13 14 करें 12 13 और 13 14 ठीक है और 14 गूरे 15 निकालती है 14 15 14 गूरे 15 चलिए एक एक करते निकालते हैं कि 100 से 200 से कम कैसे हो रहा है तब 15 चौका 60 के 0 हाथ में 6, 15 एकन 15, और 21, 210 से अधिक हो गया, 13 गोनी 14, 14 तिया बहले सिके दो हाथ में 4, 14 एकन 14 4, 181, 182, ठीक है, तो ये 13 इंटू 14 एक ऐसा नंबर है, n इंटू n प्लस 1 में, ठीक है, जिसका प्रोडाक्ट, जिसका सम अगर करें, जिसका प्रोडक्ट तरी 182 हो जाएगा, इसका मतलब क्या, अचा, इसके बाद अगर हम 14 लेंगे 14, तो ये 210 हो जाएगा, लेकिन हमें क्या चाहिए, 200 से कम चाहिए, इसका मतलब है, कि ये n जो है, हमारा 13 वाला जो होगा, ध्यान से देखेंगे, जैसे ये 4, 2, 3, 4, 5, ये 13 वाला जो होगा, उसमें ह ठीक है, यहां तक पूरा कम्प्लीट हो जाएगा, जैसे यहां पर 5 में 5 हो गया, 13 में 13 कमन हो गया, यहां तक जो प्लेसेज आएगा, वो प्लेसेज हमारा आजाएगा, जो और के देख लेंगे, टोटल, तो ये हमारा आजाएगा, एन इंटू एन प्लस 1 से निकालेंगे, कितना टोटल आजाएगा, जिसे 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4, तो 13 मैं 4, डिवाइद बाइ 2, तो ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, 7 तो 13 सत्ते क्या हो गया, 14, मतलब यहां तक, जो भी लेटर्स आएगे, उसका सम जो है, जो पोजि तक complete हो जाएगा, इसके बाद फिर से हमारा 92 में A आएगा, B, C, D, तो ये हो जाएगा, हमारा 91 तक complete हो गया, ये हो जाएगा 92, ये हो जाएगा 93, ये हो जाएगा 94, ये हो जाएगा 95, D, E, F, G, H, I, एक एक आवड तक complete, 92, 93, 94, 95, 97, 99, 100, A, 100, ठीक है, 92, 94, 95, 96, 97, 99, 100, तो 100th प्लेस प्रेश पर क्या आएगा, आएगा, कौन सा, आएगा लेटर आएगा, समझ मैं हैं, 100 प्लेस प्रेश पर जो आएगा, वो हमारा, आए आएगा, एगा तक देख लेशन एगा, आपको यह कोशन भी समझ में आ गया होगा चलिए आज हम लोगों ने दो कुशन किया फिर नेक्ट वीडियो में अच्छा यहां पर हम लोगों ने अप्लिकेशन देखा किस तरह से जो सिक्वेंस है यह एपी के आप्लिकेशन में आ जाता अगर लिखना स्टार्ट करेंगा त चलिए अब आज के लिए ही रखते हैं जरू करेंगो और सबस्क्राइब और सब्सक्राइब करें चलिये त Schule समय को में आब कनशे शलू करें जरू करेंगे कि आज कर आउग देखते हैं आप वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज शेर और सब्सक्राइब जलू करें ठीक है नोटिफिकेशन बडन को अंग कर ले जिसे कि कोई वीडियो में बनाओ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचाए बहुत कम टाइम बचा हुआ है तो लग जाइए पर सी सेट का तिया य च्रुटें एंग – मैंatory करो अबरा है तो प्लीज वाद है किकेशन ब्रफले में एंग चारें लेकोंड़ फिए को श्येकर tou creepypastby मैं सलें ड़ें चलीज़ propre जिए अजर एंग जव के अटेछार है क्या हुत्ट है क्या तो एंगिए लें कनो एंगारें लें बगारें तो ह